नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Google Dev पर। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Abacus के बारे में। Abacus के बारे में ऑलरेडी हमारे चैनल पे बहुत सारे वीडियो है, अगर आप Abacus सीखना चाहते हैं तो आप जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं, आपको Abacus सीखने में काफ़ी मदद मिलेगी। लेकिन आज का जो वीडियो है, इस वीडियो में हम बात करेंगे एक एप्लीकेशन के बारे में जिससे आपको Abacus सीखने में काफ़ी मदद मिलेगी। तो जिस ऐप के बारे में आज हम बात करने वाले हैं उस ऐप का नाम है नो Abacus. राइट now इस वीडियो में जो स्क्रीन मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ये उस ऐप की ही स्क्रीन है, ये उस ऐप का इंटरफेस है। तो ऐप को ओपन करने के बाद ये फर्स्ट पेज आपके सामने आएगा। आइए चले बात करते हैं किस तरह के ऑप्शंस हमें यहाँ पर मिलते हैं Abacus सीखने के बारे में। First of all left corner में सबसे ऊपर टॉप पर यहाँ पर एक आपको ऑप्शन मिलता है जो एक Abacus का वर्चुअल टूल है। इससे आपको कुछ भी प्रैक्टिस करनी हो तो आप इससे प्रैक्टिस कर सकते हैं। Abacus के जो बुक है या फिर आपके पास जो भी मटेरियल है आप इस प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो बेसिकली ये एक वर्चुअल टूल है Abacus का। तो उसके बाद अगर आप बिगिनर है और Abacus अभी सीखना शुरू किया है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इस ऐप का आप इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल फर्स्ट जो ऑप्शन है वो है काउंटिंग का। तो काउंटिंग के इस ऑप्शन में हमें सिखाया जाता है किसी किस तरह से Abacus में काउंटिंग करते हैं। अगर आप बिगिनर हैं तो आपको इस ऐप को एक बार ज़रूर यूज़ करके देखना चाहिए। ये जो ऐप है ये आपको बिगिनर से लेकर इंटरमीडिएट लेवल तक ले जाने के लिए बना हुआ है। तो ये आपको आपके लेवल के हिसाब से आपको गाइड करता है और यहाँ पर ये आपको सभी तरह के इंस्ट्रक्शन देता है कि किस तरह से काउंटिंग करना है। यहाँ पर यहाँ पर ये गाइडलाइंस का एक बुक्स भी अवेलेबल है। तो ये काफ़ी तरह काफ़ी अच्छी तरह से आपको गाइड करता है। और ये जो लेवल्स है ये बेसिकली काउंटिंग से लेकर आगे जो लेवल बढ़ती जाती है तो इस हिसाब से आपको गाइड करते हैं। तो इसी के साथ इस ऐप में आपको बहुत ही अच्छी तरह से प्रैक्टिस भी दी जाती है। तो फर्स्ट ऑप्शन है काउंटिंग का, उसके बाद जो ऑप्शन है ये बढ़ते जाते हैं, जिस तरह से आपके लेवल है ये बढ़ते बढ़ते जाते हैं। जैसे जैसे आपका लेवल बढ़ता रहेगा उस हिसाब से आपको ये जो ऐप है ये गाइड करता रहेगा। बेसिकली आप अगर देखेंगे तो ये जो है एक गेम की तरह इसे डिज़ाइन किया हुआ है। जिस तरह से आप गेम में फर्स्ट स्टेज से तक आगे बढ़ते हैं उसी तरह से इस ऐप में भी ये डिज़ाइन किया हुआ है। तो ये बहुत ही अच्छी तरह से आपको गाइड करता रहेगा। इस ऐप में आपको सभी चीज़ें सिखाई गई है।
एक और ज़रूरी बात पर मैं आपसे यहाँ पर बात करना चाहूँगा। जब भी हम किसी थर्ड पार्टी ऐप को हमारे मोबाइल में इंस्टॉल करते हैं और उसे रन करते हैं, तब उस समय हमारे मोबाइल स्क्रीन पर बहुत सारे एडवर्टाइजमेंट आते हैं जो कि हमें इरिटेट करते हैं। लेकिन ये जो ऐप है इसे एक बार आप इंस्टॉल कर लीजिए। इसे एक बार इंस्टॉल करने के बाद इसे रन करते समय, इसे चलाते समय आपको इंटरनेट की ज़रूरत नहीं है। तो जब भी आप इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में ओपन करें तो अपना जो डेटा है उसे बंद कर दीजिए, इंटरनेट का जो सोर्स है उसे बंद कर दीजिए, ताकि आपके स्क्रीन पर कोई भी एडवर्टाइजमेंट ना आए। अगर आप अपना कैलकुलेशन का जो स्पीड है उसे बढ़ाना चाहते हैं और बहुत ही फास्ट तरीके से आप कैलकुलेशन करना चाहते हैं और आप Abacus सीखने में अगर रुचि रखते हैं तो इस एप्लीकेशन को आपको ज़रूर एक बार यूज़ करना चाहिए। ऐप इंस्टॉल करने के बाद इसे चलाते समय आपको अगर कुछ समस्या आती है, कोई दिक्कत आती है, कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझसे शेयर कीजिए, मैं आपको ज़रूर मदद करूंगा। I hope कि आज का ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो आप इसे लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए और इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।